नमस्कार दोस्तों, आप सभी को जय हिंद। आज से स्टार्ट करेंगे लोको पायलट के लिए मैथ्स का स्पेशल क्लास जो बिल्कुल फ्री रहेगा और चैप्टर वाइज रहेगा। सभी एग्जाम ऐसे मेन फोकस है लोको पायलट के लिए, लेकिन रेलवे के सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज नंबर सिस्टम है जो कि चैप्टर वाइज चलेंगे और बेसिक से हाई लेवल तक इसमें क्वेश्चन है। इसमें नंबर, आज नंबर सिस्टम स्टार्ट करेंगे जो कि इसमें 201 क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन बोल रहा है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो 12, 18, 21 और 30 से विभाज्य हो। तो यहाँ देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये सब का एलसीएम लेंगे। सबसे पहले सबका एलसीएम लेंगे। 12, 18, 21 और 30 का एलसीएम लेंगे। इसका एलसीएम लेते हैं तो अगर दो से लगाएंगे तो यहाँ छः, यहाँ नौ, यहाँ इक्कीस रहेगा, यहाँ पंद्रह हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से तीन से लगा लेते हैं तो तीन से लगाएंगे, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, तीन सात इक्कीस, तीन पाँच पंद्रह। तो इसके बाद यहाँ नहीं लगेगा, इसके बाद नहीं लगेगा, तो इसके बाद मल्टीप्लाई इसको कर लेंगे। एलसीएम लेते हैं तो मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ दो तिरिक छः, दो तिरिक छः, छः दूना बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस आप सात पाँच पैंतीस। तो छत्तीस और पैंतीस को गुना करते हैं, छत्तीस और पैंतीस को गुना करते हैं तो पाँच छः के तीस, तीन हो गया, पाँच तिया पंद्रह, तीन अट्ठारह, और उसके बाद छः तिरिक अट्ठारह, तीन तिया नौ, यहाँ से लेकर दस, इसको जोड़ते हैं जीरो, आठ दूना सोलह छः, हाथ में एक, एक एक दो एक, यानी बारह सौ साठ आंसर ऑप्शन नंबर बी। देखिए यहाँ पे वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करे जो बारह, अठारह और तीस से विभाज्य हो। यहाँ छोटी से छोटी संख्या बोलेगा तो इसका एलसीएम ले लेंगे और बोलेगा वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करे जो बारह चाहे कोई भी संख्या अंक दे दे, इतना इतना से विभाजित है, तो उसका एचसीएफ ले लेंगे। तो इसका आंसर हो गया बारह सौ साठ। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, एक छात्र ने एक संख्या को इक्कीस से विभाजित करने के लिए करने के बजाय बारह से विभाजित किया और उसे उत्तर पैंतीस प्राप्त हुआ, तो सही उत्तर ज्ञात कीजिए। तो क्या यहाँ देखिए, माना कि यहाँ मान लेते हैं, माना यहाँ पे इतना नहीं लिखेंगे, चलिए मान लेते हैं कोई संख्या x है, कोई संख्या x है, x को यहाँ कितना इक्कीस से विभाजित करने के लिए बोला गया था, लेकिन विभाजित क्या कितना से किया, बारह से, कोई संख्या एक्स मान लिए, उसको बारह से विभाजित किया गया है तो उत्तर पैंतीस प्राप्त हुआ है। इक्कीस से बोला गया था, लेकिन किया था बारह से तो उत्तर इतना आया था। तो अगर इसको ऐसे सीधा मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स बराबर हो जाएगा पैंतीस इंटू बारह और पैंतीस इंटू बारह तो पैंतीस इंटू बारह यहाँ पे लिख देते हैं पैंतीस इंटू बारह तो संख्या इतना आ गया, यानी एक्स का मान इतना आ गया। अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये संख्या को आप इक्कीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो सही उत्तर आ जाएगा। तो इसको काट लेते हैं, इसको अगर काटते हैं सात से तो सात तिया इक्कीस और सात पाँचे पैंतीस, और तीन से इसको काटेंगे चार बार में, तो यहाँ बचा बच गया कितना, बच गया पाँच इंटू चार, पाँच चौके बीस हो गया, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे तेईस बारह अट्ठाईस में जोड़ने पर प्राप्त संख्या तैंतीस से पूर्णतः विभाजित हो। तो कितना संख्या है, देखिए संख्या है तेईस बारह अट्ठाईस, इतना से मतलब विभाजित। यहाँ देखिए वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करिए जिसे तेईस बारह अट्ठाईस में जोड़ने पर प्राप्त संख्या तैंतीस से पूर्णतः विभाजित हो। तो यहाँ सबसे पहले यहाँ देखिए तैंतीस से विभाजित, यानी तैंतीस का विभाजित कोई रूल नहीं होता है, तो इसको मल्टीप्लाई दो भाग में बांट लेते हैं, ग्यारह इंटू तीन कर देते हैं, तो ग्यारह तीन तैंतीस हो गया। तो ग्यारह से रूल होता है और तीन से रूल होता है विभाजित करने का। तीन का रूल क्या बोलता है कि अंकों का योग अबट्टा तीन से विभाजित करने करते हैं, मतलब तीन से भाग देते हैं, अगर पूरा पूरा भाग लग जाता है तो तीन से कट जाता है वो संख्या। तो यहाँ देखिए अंकों का जोड़ है दो तीन पाँच एक छः, छः दो आठ, आठ दो दस, आठ अठारह, दस आठ अठारह, अठारह, तो अठारह है जो तीन से भाग लग गया, तीन से पूरा पूरा भाग लग जाता है, तीन से तो लग गया, लेकिन ग्यारह से आप चेक करेंगे, तीन से लग गया, ग्यारह से चेक करते हैं। अगर ग्यारह ग्यारह से आप देखते हैं, ग्यारह से चेक कर लेते हैं। अब यहाँ ग्यारह का रूल बोल रहा है, देखिए ग्यारह का बोल रहा है, देखिए जो अगर देखिए एक बीच में गैप छोड़ छोड़ कर अगर इसको जोड़ेंगे, एक छोड़ देते हैं गैप कर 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 यहाँ दूसरा कलर देते हैं, इसको और इसको, जैसे एक अंक छोड़ के यहाँ इसको जोड़ेंगे, फिर एक अंक छोड़ के इसको जोड़ेंगे, फिर एक अंक जोड़ के इसको इसको अंतर ज़ीरो या ग्यारह का मल्टीप्लाई होना चाहिए, तब विभाजित होगा ग्यारह से। तो तीन से तो विभाजित हो गया, अब ग्यारह से ग्यारह से यानी दो ती, दो एक तीन तीन दो पाँच, तो पाँच हो गया। यहाँ देखते इसको जोड़ते हैं तो यहाँ इसको जोड़ेंगे तो तीन दो पाँच और पाँच आठ तेरह, तो तेरह अगर इसका अंतर करेंगे तो आठ हो जाएगा, जो कि आठ ग्यारह से विभाजित नहीं है, ग्यारह से विभाजित नहीं है। तो अब आठ में कितना जोड़े जो तीन से भी विभाजित हो जाए और ग्यारह से भी विभाजित हो जाए ऑप्शन के हिसाब से। तो अगर आठ में एक जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, और नौ में ग्यारह से विभाजित करेंगे नहीं होगा। अगर दो जोड़ेंगे तो दस हो जाएगा, दस में ग्यारह से नहीं होगा। अगर आठ में तीन जोड़ देते हैं, यहाँ देखिए, अगर आठ में तीन जोड़ देते हैं तो ग्यारह हो जाएगा। अगर ग्यारह को ग्यारह से विभाजित करेंगे तो कट जाएगा, और तीन जोड़ते हैं तो जो जोड़ते हैं तो तीन से अगर तीन से भाग देंगे तो ये भी हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो पच्चीस, पैंतीस, चालीस और तीस से पूर्णतः विभाजित हो। देखिए पहला क्वेश्चन था जो कि था बोला तो वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करे जो अंक दे दिया था इतना इतना से पूर्णतः विभाजित हुआ, ये बोल दिया है। वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो पच्चीस, पैंतीस, चालीस और तीस से पूर्णतः विभाजित करेगी। तो इसका एच सी एफ लेंगे, तो एच सी एफ लेंगे तो एच सी एफ तो यहाँ लिख लेंगे, यहाँ पच्चीस, पहला पच्चीस है, दूसरा पैंतीस है, तीसरा चालीस है, चौथा तीस है, तीस है। अगर इसका गुणनखंड करेंगे तो इसको लिख सकते हैं पच्चीस को पाँच गुने पाँच लिख सकते हैं, पैंतीस को लिख सकते हैं पाँच गुने सात लिख सकते हैं, उसके बाद चालीस को लिख सकते हैं दो गुने दो गुने दो इंटू पाँच लिख सकते हैं। थोड़ा इधर लिख लेते हैं, नहीं तो इसको दो गुने दो गुने दो गुने पाँच लिख लेंगे तो यहाँ हो जाएगा दो दूना चार दूना आठ पंचे चालीस हो जाएगा। और तीस को लिख लेंगे दो गुने तीन गुने पाँच लिख सकते हैं।
दो इंटू तीन इंटू पाँच लिख सकते हैं, यानी दो त्रिक छः पंचे तीस, इतना हो गया। तो इसका एच सी एफ क्या हो जाएगा? एच सी एफ कैसे निकालते हैं? जो सभी में कॉमन हो, यानी सभी में कॉमन क्या है? देखिए ये पहला लाइन में है जो पाँच है, इसमें भी है, सेकंड वाला में पाँच है, थर्ड वाला में पाँच है और फोर्थ वाला में पाँच है। तो ये पाँच है, यही कॉमन है, तो यही एच सी एफ हो गया, जो कि पाँच से पूर्णतः विभाजित हो, ऑप्शन नंबर डी। देखिए सभी में एग्जामों में, रेलवे के सभी एग्जामों में पूछा गया था, जो R R B J E था एग्जाम एक छः दो हज़ार उन्नीस को शिफ्ट थर्ड में पूछा गया था ये क्वेश्चन। और सभी एग्जामों में N T P C, railway group D और बहुत सारा एग्जाम है, सभी में पूछा गया क्वेश्चन सब है, जो कि चैप्टर वाइज है और सभी टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे। बहुत सारा क्वेश्चन है, दो सौ एक क्वेश्चन है ये संख्या पद्धति में, और सभी चैप्टर करवाएँगे टॉपिक वाइज। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, इनमें से कौन सी संख्या आठ से भाज्य नहीं है, यानी आठ से भाग नहीं लगता है, इसमें से कौन सी संख्या है? तो आठ का रूल क्या बोलता है? आठ का बोल, बोलता है कि लास्ट से तीन गो अंक में अगर आठ से भाग दे देंगे, अगर आठ से पूरा पूरा भाग लग जाता है लास्ट के थ्री डिजिट में, देखिए यहाँ लास्ट के अगर बोलता है, देखिए यहाँ रूल बोलता है, अगर बोलता कि इसे अगर दो से विभाजित, देखिए दो से अगर विभाजित करने, दो चार आठ, ये आठ से तो दो, देखिए दो से विभाजित करने का रूल बोलता है कि लास्ट के इकाई अंक में अगर दो से भाग लग जाता है तो दो से पूरा पूरा भाग लग जाता है भाग। उसके बाद चार से बोलता है, चार का विभाजित रूल बोलता है, लास्ट के दो अंक में चार से विभाजित लग जाए, भाग लग जाए तो पूरा पूरा भाग लग जाए तो विभाजित हो जाएगा। और आठ का रूल बोलता है कि लास्ट से तीन गो अंक में, लास्ट से तीन गो अंक में भाग लगा लग जाए पूरा पूरा तो वो विभाजित आठ से हो जाएगा। तो यहाँ आठ से चेक कर लेते हैं, पूरा नहीं चेक करेंगे, लास्ट का थ्री डिजिट ही चेक करेंगे, जो कि ज़्यादा समय में नहीं नहीं लगेगा। अगर आठ से देते हैं इस छः सौ छिहत्तर में, यहाँ देखिए बारह छः छिहत्तर है ना, तो इसको इतना नहीं लिखेंगे, समझाने के लिए इतना लिख रहे हैं, सिर्फ छः सौ छिहत्तर में आठ से भाग देंगे, जो कि ऐसे मन में ही दे सकते हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए हम यहाँ पे रफ कर रहे हैं। तो यहाँ देखिए आठ से देंगे तो आठ ही आठ ही चौंसठ, हासिल बचा तीन और छः, यानी आठ छत्तीस नहीं लगेगा आठ से भाग, तो ऑप्शन नंबर ए नहीं लगेगा। अगला देख लेते हैं option number B. Option number B में बी बोला है पाँच सौ चार, पाँच सौ चार में आठ से देखते हैं भाग लगेगा का, देख आठ छः अड़तालीस और दो और चार, यानी आठ छः आठ छः अड़तालीस, तो हासिल बचा दो और ये चार है, तो आठ सिक्स चौबीस, यानी ऑप्शन नंबर बी में भाग लग गया। देखिए ऑप्शन नंबर बी में भाग लग गया, और जो कि और भी सी और डी भी चेक कर लेते हैं, कहीं लग जाए या नहीं लगे।
क्वेश्चन वो यहाँ देखिए बी में लग गया, ए में नहीं लगा था। यहाँ क्या बोल रहा है, इनमें से कौन सी संख्या आठ से विभाज्य नहीं है, तो यानी ए तो हो ही जाएगा, लेकिन तब भी हम सी और डी भी चेक कर लेते हैं। तो आठ सौ बत्तीस है, तो इसमें आठ से तो भाग लग जाएगा कि आठ कम आठ, आठ चौके बत्तीस, तो सी ओ सी भी लग जाएगा, सी में भी भाग लग जाएगा। और यहाँ है ऑप्शन नंबर डी है तीन सौ साठ वाला देखते हैं, तो आठ आठ चौ आठ चौके बत्तीस, तो यहाँ चार आठ छः अड़तालीस, तो यानी डी भी लग जाएगा। तो इसका देखिए ये है कोई ऑप्शन नंबर फर्स्ट है जो आठ से विभाजित नहीं है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है दो सौ दो सात छः एक्स वन कॉमा थ्री से विभाजित है तो एक्स के संभावित मानों का योग क्या होगा? एक्स के संभावित मानों का योग, तो यहाँ देखिए तीन से विभाजित बोल रहा है, तो तीन से रूल क्या बोल रहा है कि अंकों का योग, यानी तीन से विभाजित होने का रूल बता रहा है, अंकों का योग बट्टा थ्री, यानी अंकों का योग बट्टा थ्री। तो अंक कितना है देखिए यहाँ सत्ताईस छः, यहाँ एक्स है, उसके बाद एक है, तो अंक को जोड़ेंगे यहाँ पे, तो यहाँ देखिए सात दो सात दो नौ, नौ छः पंद्रह, और पंद्रह एक सोलह, और सोलह सोलह जो कि एक्स से विभाजित नहीं है, तो सोलह तो एक्स के स्थान पर कितना और रखे कि विभाजित हो जाए, तो सोलह और सत्रह नहीं होगा अठारह, यानी एक्स के जगह पे अगर एक्स का मान यहाँ पे अगर दो रखते हैं तो यहाँ पे दो तो विभाजित हो जाएगा तीन से, तो यहाँ दो रखे। उसके बाद देखिए अगर तीन रखते हैं तीन नहीं विभाजित होगा, अगर चार रखते हैं चार नहीं होगा, अगर फिर से पाँच रखते हैं यहाँ पे देखिए अगर पाँच यहाँ पर रख कर देखते हैं तो अगर देखिए यहाँ पे अंकों का योग देखते हैं सात दो नौ छः पंद्रह और पंद्रह और पाँच बीस एक इक्कीस, इक्कीस लग जाएगा फिर भाग, तो ये पाँच वाला भी हो जाएगा। उसके बाद पाँच हो जाएगा, उसके बाद फिर इसमें तीन जोड़ देंगे, यानी तीन तीन का अंतर लेंगे तो तीन से तो भाग लग ही जाएगा। तो यही बोला जैसे यहाँ पे अगर x के जगह संभावित मानों बोल रहा है तो यहाँ पे x के जगह पे दो भी रख सकते हैं, पाँच भी रख सकते हैं और आठों रख सकते हैं, ये सभी से सभी में तीन से भाग लग जाएगा। तो यहाँ बोल रहा है x के संभावित मानों का योग, तो संभावित मान दो भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, आठ भी हो सकता है। तो योग इसका योग बोल रहा है, तो इसका अगर इसको जोड़ लेते हैं, इसको जोड़ते हैं आठ पाँच तेरह और तेरह दो पंद्रह, तो संभावित मान पंद्रह, इसका योग हो जाएगा पंद्रह, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन बोल रहा है, एक संख्या प्रणाली में चौदह पाँच सौ अट्ठाईस को एक संख्या में विभाजित करने पर सुरेश को भागफल तिरासी और शेषफल तीन प्राप्त होता है, तो भाज्य क्या होगा? तो इसका फॉर्मूला होता है, देखिए भाज्य बराबर होता है, भाज्य बराबर होता है भागफल होता है, भागफल सॉरी यहाँ पे हो जाएगा, भाज्य बराबर होता है भाजक, भाजक इंटू भागफल होता है, भागफल होता है और प्लस शेषफल होता है, प्लस शेषफल होता है। तो यहाँ पे देखिए भाज्य, तो यहाँ पे देखिए एक संख्या प्रणाली में चौदह अट्ठाईस को, यानी किसमें भाग दे रहे हैं, चौदह अट्ठाईस को भाग दे रहे हैं एक संख्या से, यानी एक संख्या से कितना, चौदह अट्ठाईस को, चौदह पाँच अट्ठाईस को, चौदह पाँच अट्ठाईस को फार्मूला होता है। देखिए भाज्य यहाँ पे होता है फार्मूला, भाज्य बराबर भाजक, भाजक गुने भागफल प्लस शेषफल होता है, प्लस शेषफल होता है। तो यहाँ देखिए बोलिए, बोल रहा है एक संख्या प्रणाली में चौदह पाँच अट्ठाईस को एक संख्या से भाग देने पर, यानी किसमें भाग दे रहे हैं, जिसमें भाग देते हैं वह भाजक होता है। तो यानी चौदह पाँच अट्ठाईस में भाग देते हैं तो चौदह पाँच अट्ठाईस है, ये भाजक हुआ। एक संख्या से विभाजित करने पर सुरेश को भागफल तिरासी प्राप्त है, यानी जिस संख्या से भाग देते हैं वो भाजक होता है। तो यहाँ पे संख्या मालूम नहीं है तो इसको मान लेते हैं एक्स मान लेते हैं, तो एक्स मान लेते हैं इंटू भागफल कितना है, भागफल तिरासी प्राप्त होता है और शेषफल तीन प्राप्त होता है, और शेषफल तीन प्राप्त होता है। कल दूसरा लेते हैं, तो ये अगर इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए यहाँ पे अगर इसमें से इधर, इधर प्लस में थ्री है, इधर आएगा माइनस में थ्री हो जाएगा, इधर माइनस में थ्री हो जाएगा। तो चौदह, चौदह पाँच अट्ठाईस में से तीन गया तो चौदह पाँच पच्चीस बचा, और इधर जैसे एक्स है तो इधर गुना में है एक्स के साथ तिरासी, इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा तिरासी, तो अगर इस इधर आएगा तो भाग में तिरासी हो जाएगा। तो अगर इसको भाग देते हैं, अगर इसको भाग देंगे तो आंसर आ जाएगा। यहाँ पे अगर इसको भाग देकर देख लेते हैं, जो कि कलर दूसरा लेते हैं, अगर यहाँ देखिए चौदह, रफ पेज नहीं है इसीलिए उसी पे लिख देते हैं, चौदह पाँच पच्चीस है। इसमें अगर तिरासी से भाग देते हैं, तिरासी से देते हैं तो तिरासी एक कम तिरासी, इधर हो जाएगा पैंत, इधर हो जाएगा बावन दस बासठ, यहाँ दो उतर जाएगा तो छः सौ बाईस हो जाएगा। तो छः सौ बाईस को अगर यहाँ तिरासी से सात बार में लगाएंगे तो सात तिया इक्कीस, दो सात आठ छप्पन और दो अंठावन, तो पाँच सौ इक्यासी हो जाएगा। तो पाँच सौ इक्यासी, तो यहाँ एक हो जाएगा, यहाँ बारह में से चार हो जाएगा, यहाँ इधर पाँच उतार लेते हैं, तो यहाँ सात बार में लगा दिए। उसके बाद यहाँ तिरासी पंचे चार सौ पंद्रह होता है यानी पाँच, तो यानी बचेगा तो भाजक कितना हो जाएगा, एक सौ पचहत्तर हो जाएगा भाजक, ऑप्शन नंबर डी। इतना रफ किए लेकिन आप लोग यहाँ शॉर्टकट में कर लीजिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ पचहत्तर, एक सौ पचहत्तर भाजक हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे बीस हज़ार में जोड़ने पर उनका योग बारह, पंद्रह और पच्चीस से विभाजित हो। क्या बोल रहा है, वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे बीस हज़ार में जोड़ने पर उनका योग बारह, पंद्रह और पच्चीस से विभाजित हो। तो सबसे पहले यहाँ पे बारह, कितना, बारह, पंद्रह और पच्चीस का एलसीएम निकालेंगे। छोटी संख्या बोलेगा तो एलसीएम निकालेंगे और बड़ी संख्या बोलेगा तो एचसीएफ निकालेंगे। तो छोटी संख्या तो यहाँ पे अगर यहाँ पे अगर निकालते हैं तो अगर तीन से करते हैं तो तीन चौके बारह, तीन पाँच पंद्रह, पच्चीस यहाँ पे हो जाएगा। अगर पच्चीस है यहाँ पे ये, अगर पाँच लगाएंगे तो फिर चार हो जाएगा, एक और पाँच, उसके बाद अब नहीं लगेगा तो यहाँ पे अगर पाँच पच्चीस चौके सौ, सौ तिया तीन सौ, तो ये तीन सौ आया ना, यहाँ कितना आ गया, तीन सौ एलसीएम तीन सौ आ गया। एलसीएम निकाले तो तीन सौ आ गया। तो ये तीन सौ है, ये तीन सौ से बीस हज़ार में भाग देंगे। ये तीन सौ है, तीन सौ है, इससे बीस हज़ार में भाग देंगे। तो बीस हज़ार में भाग देकर देखते हैं तो तीन छक अठारह, तीन छक अठारह, अठारह हो गया। तो यानी दो हज़ार में से अठारह सौ गया तो यहाँ देखिए जीरो में से जीरो जीरो गया, जीरो में से जीरो, और यहाँ पे देखिए जीरो इससे दो पैसा ले लिए, एक पैसा ले लिए तो यहाँ दस हो गया, दस में से आठ गया तो दो, दो फिर आ गया, फिर एक शून्य उतार देते हैं तो फिर से दो छः के अठारह, अठारह। तो यहाँ दो हज़ार में से अठारह सौ जाएगा तो दो सौ हो जाएगा, तो दो सौ हो जाएगा। तो यानी पूरा पूरा विभाजित बोल रहा है, तो यहाँ कितना जोड़े कि यहाँ तीन मतलब तीन सौ से पूरा पूरा विभाजित। तो यहाँ देखिए ये दो सौ है यहाँ पे, और कितना इसमें ऐड करें कि तीन सौ से विभाजित है। तो यहाँ शेष दो सौ बचा ना, तो दो सौ में कितना जोड़े कि तीन सौ से विभाजित हो। तो ऑप्शन के हिसाब से अगर दो सौ में अगर एक सौ जोड़ देंगे, एक सौ जोड़ देंगे तो तीन सौ से विभाजित नहीं हो जाएगा। दो सौ देखिए ऑलरेडी यहाँ पे देखिए दो सौ यहाँ शेष ये है दो सौ, ये दो सौ ऑलरेडी शेष बचा हुआ है, और इसमें अगर एक सौ जोड़ देंगे, एक सौ जोड़ देंगे तीन सौ से विभाजित नहीं हो जाएगा। तो तीन सौ बट्टा तीन सौ यानी विभाजित हो जाएगा। तो इसमें एक सौ जोड़ देंगे तो यही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है एक हज़ार से बड़ी वह छोट, एक हज़ार से बड़ी वह सबसे छोटी घन संख्या जो दो, चार और छः द्वारा विभाजित है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, छोटी से छोटी संख्या बोला है तो इसका सबसे पहले एच सी एफ निकालेंगे, सॉरी एल सी एम निकालेंगे। छोटी से छोटी संख्या यहाँ देखिए एक, सॉरी यहाँ अगर छोटी संख्या बोलता तो छोटी संख्या बोलता तो एच सी एफ निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे बोला एक हज़ार से बड़ी यानी बड़ी संख्या में, बड़ी संख्या में एल सी एम निकालते हैं। तो यहाँ देखिए एक हज़ार से बड़ी, एक हज़ार से बड़ी वह सबसे छोटी घन, घन संख्या जो दो, चार और छः से विभाजित होती है। पहले सबसे पहले दो, चार और छः का एलसीएम निकालेंगे। अगर दो से लगाएँगे तो दो, सॉरी यहाँ पे एक हो जाएगा, एक, ये दो और थ्री, इसको गुना करेंगे दो दूना चार तिया बारह, तो इसका एलसीएम हो जाएगा बारह हो जाएगा, एलसीएम बारह हो गया इसका। तो यानी देखिए ये बारह है ना, अगर बारह यहाँ घन बोल रहा है तो घन का मतलब क्यू होता है, तो बारह का क्यू कर लेते हैं। अगर बारह का क्यू करते हैं तो बारह क्यू होता है सत्रह सौ अट्ठाईस, यही आंसर हो गया। एलसीएम निकल देखिए सबसे पहले यहाँ देखिए एक हज़ार से बड़ी संख्या यानी एक हज़ार से बड़ी संख्या अगर सत्रह सौ अट्ठाईस से ना घन होता है तो जो कि मतलब बारह से विभाजित होना चाहिए। देखिए यहाँ बारह से विभाजित, देखिए इस ऑप्शन के हिसाब से बारह से विभाजित छोटी संख्या बोल रहा है एक हज़ार से बड़ी, तो एक हज़ार से बड़ी में बारह सौ छियानवे भी बारह से विभाजित होता है, लेकिन घन नहीं है बारह सौ छियानवे, किसी का भी घन बारह सौ छियानवे नहीं है, इसीलिए बारह सौ छियानवे नहीं होगा। यहाँ क्वेश्चन में बोल रहा है कि वो घन होना चाहिए, तो ये सत्रह सौ अट्ठाईस घन है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, यदि संख्या एक्स चार चार छः एक ग्यारह से विभाजित हो तो एक्स का मान क्या होगा? तो क्या एक्स का मान क्या होगा? तो आपको क्या इससे पिछला वाला क्वेश्चन में बताए थे, क्वेश्चन पहले लिख लेते हैं, एक्स चार चार छः एक जो कि ग्यारह से विभाजित हो। तो आपको समझाए थे इससे पहले कि देखिए ये एक गैप कर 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 अंक को जोड़ के अंतर जीरो या ग्यारह का मल्टीप्लाई होना चाहिए तो ग्यारह से विभाजित होगा। तो यहाँ देखिए एक्स पहले ले लिए, यहाँ चार एगो छोड़ दिए, फिर चार ले लिए, और फिर छः छोड़ छोड़ दिए, यहाँ एक ले लिए, और उसके बाद फिर यहाँ पे अगर इस चार को अच्छे के ऐड कर लेते हैं तो इसका अंतर जीरो या ग्यारह का मल्टीप्लाई होना चाहिए। तो यहाँ देखिए एक्स इसको अगर ऐड जोड़ करते हैं तो एक्स प्लस फोर और एक फाइव, तो एक्स प्लस फाइव हो जाएगा। और इसका अंतर, उसके बाद अंतर, उसके बाद यहाँ पर अगर छः या चार जोड़ते हैं तो दस हो जाता है, तो दस जो हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे तो इसका अंतर जीरो पुराना है। तो ये देखिए ये पाँच में कितना ऐड करे, एक्स जगह पे कितना जोड़े कि अंतर दस मतलब जीरो हो जाए। यहाँ दस है, देखिए पाँच में कितना जोड़े कि दस हो जाए कि अंतर जीरो हो जाए। तो पाँच में अगर पाँच जोड़ देंगे या एक्स की जगह पाँच ले लेंगे तो पाँच पाँच दस हो जाएगा, तो यहाँ दस माइनस दस जीरो हो जाएगा जो कि विभाजित है। तो ऑप्शन नंबर डी, अगर पाँच यहाँ एक्स की जगह पर ले लेंगे तो एक्स का मान पाँच हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है ये निम्न में से कौन सी संख्या नौ से विभाज्य है? तो नौ से विभाज्य का रूल क्या बताता है? देखिए तीन तीन छः और नौ, तीन छः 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 नहीं मतलब तीन और नौ, तीन और नौ बोल रहा है, मतलब तीन और नौ का रूल होता है कि अंकों का योग बट्टा जिससे यानी ती, तीन या नौ से विभाजित करना है जिससे उसी से भाग देना, यानी बोल रहा है ये होता है। जैसे क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन सी संख्या नौ से विभाजित है। ऐसे नौ से भाग भी आप सिंपल दे सकते हैं, लेकिन उससे अच्छा हुआ कि होता है अंकों अंकों का योग बट्टा नौ होता है, नौ से इसका रूल होता है। इससे जल्दी हो जाएगा, नहीं तो आप ऐसे भाग भी देकर देख सकते हैं। तो यहाँ देखिए अगर इसको अंकों का जोड़ लेते हैं, ऑप्शन नंबर ए का जोड़ते हैं, पाँच छः एक ग्यारह एक बारह एक तेरह तेरह दो तेरह दो पंद्रह, पंद्रह नौ से विभाजित नहीं है, पंद्रह नौ से भाग नहीं लगता है, ऑप्शन नंबर बी देख लेते हैं, आठ नौ सत्रह, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस चार पच्चीस, पच्चीस पाँच तीस, जो कि नौ से तीस विभाजित नहीं है। Option number C check check कर लेते हैं, चार नौ तेरह, तेरह छः उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस, जो कि सी विभाजित है। ऑप्शन नंबर डी को चेक कर लेते हैं, पाँच आठ तेरह, तेरह पाँच अठारह, अठारह पाँच तेईस, तेईस छः उनतीस विभाजित नहीं है, तो इसीलिए एक ही विभाजित है ऑप्शन नंबर सी। अगला देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है निम्न में से कौन सी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित है, जो कि पिछला क्वेश्चन में आपको बताए थे कि दो, चार और आठ से विभाजित होने का रूल बताए थे कि अंकों इकाई अंक अगर इकाई अंक दो से विभाजित, देखिए अगर दो से विभाजित अगर बोलेगा रूल से दो से विभाजित होने के लिए तो इकाई अंक में भाग दो से पूरा पूरा होना चाहिए तो दो से विभाजित हो जाएगा। अगर चार से बोलेगा तो एक मतलब दहाई अंक तक के, यानी देखिए ऑप्शन नंबर एक, एक है, एक है देख लेते हैं, एक जो कि यहाँ देखिए अगर दो से बोलेगा तो लास्ट में सिर्फ छः में दो से भाग देना है तो ये दो का रूल हो गया। अगर बोलेगा चार से तो छिहत्तर में अगर भाग दे देंगे तो चार से हो जाएगा विभाजित, और अगर आठ से बोलेगा तो एक सौ छिहत्तर में भाग दे देंगे तो आठ से हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए का ही चेक कर रहे हैं जो कि तो बोला आठ से, तो आठ से यानी तीन तीन को अंक में देंगे, देकर देखेंगे भाग, लास्ट इकाई लास्ट के तीन तीन को अंक में देखेंगे, सॉरी यहाँ चार से बोल रहा है ना, चार से पूर्णतः विभाजित, यानी लास्ट के दो दो अंक में देंगे, अगर चार चार से भाग लग जाए दो दो का तो वो विभाजित हो जाएगा। तो यहाँ क्वेश्चन बोला निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित है, तो चार से पूर्णतः विभाजित है तो ऑप्शन नंबर ए में छिहत्तर है बट्टा चार है, ऑप्शन नंबर बी में छियासठ है बट्टा चार है, ऑप्शन नंबर सी में चौवन है बट्टा चार है, चार से सब में विभाजित करना है, ऑप्शन डी में नब्बे है बट्टा चार है। तो इसमें देख लेते हैं कौन में भाग लगता है, तो देखिए चार एक कम चार और यहाँ तीन बच गया तो छत्तीस, चार नंबर छत्तीस, तो ऑप्शन नंबर ए में भाग लग गया। बी में देखते हैं चार एक कम चार और छब्बीस हो गया तो चार से नहीं लगेगा। इसमें देखिए चार एक कम चार और चौदह हो गया, ये में नहीं लगेगा। इसमें चार दूना आठ और दस हो जाएगा, नहीं लगेगा। तो ऑप्शन नंबर सिर्फ ए में लगेगा। आप लोग भाग देकर देख सकते हैं, लास्ट के सिर्फ दो अंक में भाग देकर देखना है तो चार से लग जाता है तो पूरा पूरा लग जाएगा, ये रूल है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है किसी प्राकृतिक संख्या को चार पाँच छः, चार पाँच छः अथवा सात से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में एक शेष बचता है तो वह सबसे छोटी संख्या क्या होगा।
बोल रहा है किसी प्राकृतिक संख्या को चार, पाँच, छः अथवा सात से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में एक शेष बचता हो तो वह सबसे छोटी संख्या क्या होगा? तो सबसे पहले चार, पाँच, छः और सात का एलसीएम निकालेंगे। इसका एलसीएम निकालेंगे तो यहाँ दो से लगाएँगे तो दो दूना चार, पाँच, दो त्रिक छः और सात, और इसके बाद नहीं लगेगा तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। दो दूना चार, पंचे बीस, तिया साठ, और साठ को सात से करते हैं, साठ को सात से अथी गुना करते हैं तो सात छः बयालीस, यानी सात सौ बीस हो जाएगा। तो सात सौ बीस इसका एलसीएम आया है, सिर्फ आंसर नहीं आया, इसका एलसीएम एलसीएम सात सौ बीस आया है। तो यहाँ बोल रहा है चार, पाँच, छः अथवा सात से विभाजित करने के मामले में शेष एक, मतलब एक शेष बचता है। तो शेष ये तो विभाजित हो जाएगा पूरा पूरा इतना इतना से, लेकिन शेष एक बचाने के लिए इसमें एक ऐड कर लेंगे तो यहाँ हो जाएगा चार सौ इक्कीस, जो कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है निम्न में से ऐसी संख्या कौन सी है सबसे बड़ी संख्या जो 105 से विभाजित करने पर शेष नौ देती है और एक सौ चौंसठ से विभाजित करने पर शेष बीस देती है। क्या बोल रहा है, एक मिनट देखिए यहाँ पे करना है। देखिए क्या बोल रहा है, निम्न में से ऐसी कौन सी संख्या, देखिए सॉरी यहाँ पे निम्न में से ऐसी कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जो 105 को विभाजित करने पर शेष नौ बचता है और एक सौ चौंसठ से विभाजित करने पर शेष बीस बचता है। तो यहाँ देखिए जो शेष है ना उसको घटा लेंगे। यहाँ बोल रहा है एक सौ, सॉरी क्वेश्चन कहाँ गया, कितना नंबर था, तेरह एक चौदह, यहाँ देखिए चौदह पे आ गया, ठीक है। चलिए यहाँ पे तो यहाँ देखिए, यहाँ देखिए जितना शेष है उसको संख्या में से घटा लेंगे। तो क्या संख्या कितना है, एक सौ पाँच है। एक सौ पाँच में से शेष कितना बोल रहा है, नौ, तो नौ घटा लेंगे। फिर अगला बोल रहा है एक सौ चौंसठ को विभाजित करने पर शेष बीस देती है, तो यानी एक सौ चौंसठ है इसमें से बीस घटा लेंगे। तो अगर इसको इसमें घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच में से नौ घटाएँगे तो छियानवे हो जाएगा। और इसमें से एक सौ चौंसठ में से बीस घटाएँगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा। तब ऐसा ऑप्शन, चार गो ऑप्शन है, इसमें से ऑप्शन ऐसा खोजेंगे जो वो ऑप्शन से ये दोनों संख्या छियानवे और एक सौ चौवालीस दोनों विभाजित हो। तो ऑप्शन नंबर छत्तीस से अगर भाग देंगे तो छत्तीस दूना नहीं हो, छत्तीस दूना बहत्तर, छत्तीस तिया एक सौ आठ होता है, जो कि नहीं छियानवे घटेगा। ऑप्शन नंबर बी से अगर देखते हैं तो बीस से लग जाएगा भाग। अगर ऑप्शन नंबर सी से देखते हैं तो बड़ी से बड़ी संख्या बोल रहा है, इसीलिए चौबीस से तो नहीं है, जब अड़तालीस से लग गया तो चौबीस तो नहीं होगा। अगर छियानवे से देख लेते हैं तो छियानवे कम छियानवे यानी छियानवे लग गया और ये वाला नहीं लगेगा, तो इसीलिए एक ही संख्या से लग रहा है, ऑप्शन नंबर बी से लग रहा है भाग। देखिए यहाँ बोल रहा है निम्न में से ऐसी कौन कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जो 105 से विभाजित करने पर 9 शेष होती है, यानी शेष जो रहेगा शेष को घटाकर और ऑप्शन से भाग दे देंगे, सेटिस्फाई जो होगा वही आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है वह कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जो दो और तीन शेष रखकर दो सौ अंठावन और दो सौ सॉरी तीन सौ तेईस को क्रमशः विभाजित करती है। तो फिर से उसी वही वही तरीका अपनाएँगे, शेष को घटा लेंगे, शेष को घटा लेंगे। यहाँ बोला वह सब वह कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जो दो और तीन शेष रखकर दो सौ अंठावन और तीन सौ तेईस क्रमशः विभाजित करती है। तो यहाँ देखिए दो सौ अंठावन है तो दो सौ अंठावन अब पहला है शेष कितना दो है तो इसको घटा लेंगे, और दूसरा है तीन सौ तेईस है, तीन सौ तेईस है, तो इसमें से तीन माइनस कर लेंगे। तो अगर देखिए दो सौ अंठावन में से दो घटाएँगे तो दो सौ छप्पन हो जाएगा, दो सौ छप्पन हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ देखिए तीन सौ तेईस में से तीन घटाएँगे तो तीन सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे फिर ऑप्शन से चेक करना होगा कि कौन से संख्या से ये विभाजित होता है दोनों दो सौ दो सौ छप्पन और तीन सौ बीस, कौन ऐसे ऐसा संख्या है जो विभाजित होता है पूरा पूरा। तो अगर देखिए चालीस से भाग देंगे तो चालीस से दो सौ छप्पन नहीं भाग लगेगा तो चालीस तो हो ही नहीं सकता है। अगर चौबीस से देंगे भाग तो चौबीस से कम चौबीस है, यहाँ दस सोलह बच गया तो ये भी चौबीस से भी नहीं लगेगा भाग, और एक सौ बत्तीस से भी नहीं लगेगा। यहाँ चौंसठ से अगर भाग देकर देखिएगा तो लग जाएगा, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी हो गया। आप लोग भाग देकर देख सकते हैं क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, जो कि देखिए सभी क्वेश्चन ये सब पूछा गया रेलवे के बहुत सारे एग्जाम है, जो N T P C railway का हुआ, A L P, group D, R P F, ये सभी एग्जामों में पूछा गया क्वेश्चन है। लोको पायलट सभी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
बीस को टोटल बीस क्वेश्चन है, डेली करवाएँगे। चलिए अगला क्वेश्चन बोला, निम्न में से कौन सी संख्या छः से भाज्य है? तो छः से भाज्य का रूल क्या बोलता है? यानी छः छः का ऐसा दो गुणनखंड कर लेते हैं पहले तो छः को लिख सकते हैं दो इंटू थ्री, दो गुने तीन लिख सकते हैं छः को। तो आप ऑप्शन देखिए, दो को दो का रूल होता है कि इकाई अंक में दो से भाग लग जाए पूरा पूरा तो वो दो से विभाजित होगा। तो इकाई अंक में देखिए ऑप्शन पहले दो से विभाजित वाला सेटिस्फाई कर लेते हैं। देखिए दो से अगर आठ में विभाजित करेंगे ऑप्शन नंबर ए वाला में तो भाग लगता है। बी वाला में थ्री है और दो से भाग नहीं लगता है तो बी तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि सेटिस्फाई दो नहीं कर रहा है, क्योंकि दो से भाग नहीं लग सकता है तीन में, तो बी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी ज़ीरो है इकाई अंक तो उसमें लग सकता है, लग जाएगा। ऑप्शन डी में भी लग जाएगा। तो ये देखिए एक ऑप्शन तो पहले ही चल गया, चला गया और ऑप्शन नंबर ए, सी और डी बच गया। तो तीन से आप विभाजित होने वाला रूल चेक कर लेते हैं। तो तीन से विभाजित होने का रूल बताता है कि अंकों का योग, अंकों का योग बट्टा थ्री, अंकों का योग बट्टा थ्री। तो अंकों का योग पहले ऑप्शन नंबर एक चेक कर लेते हैं, यानी एक प्लस दो यानी तीन हो गया, तीन तीन छः, छः सात तेरह, और तेरह आठ इक्कीस, इक्कीस यानी इक्कीस यानी तीन से विभाजित हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए सी भी चेक कर लेते हैं और डी भी चेक कर लेते हैं। सी चेक करते हैं, देखिए तो एक दो तीन हो गया, तीन तीन छः और छः सात तेरह, तेरह तीन से विभाजित नहीं है तो सी नहीं होगा, तेरह तीन से विभाजित नहीं है तो इसलिए तीन नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी चेक कर लेते हैं, एक दो तीन और तीन तीन छः, छः आठ चौदह और चौदह आठ बाईस, जो कि तीन से विभाजित बाईस नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी भी नहीं होगा। इसका सही आंसर हो गया option number A, option number A हो गया सही, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन बोल रहा है नौ आठ सात एक्स फाइव फोर संख्या के लिए दिए गए विकल्पों विकल्प में अनुपस्थित संख्या एक्स चुने ताकि संख्या छः से पूर्णतः विभाजित हो। <coughs> तो छः से विभाजित होने का रूल अभी बताए थे कि पहले छः का गुणनखंड करेंगे तो छः इंटू दो इंटू थ्री लिखेंगे, छः का मल्टी गुणनखंड करेंगे तो दो गुने तीन लिखेंगे। तो पहले दो से गुणन, यहाँ देखिए कितना है, नौ आठ सात एक्स और चौवन है। तो दो से विभाजित होने का रूल बताता है, इकाई अंक में दो से भाग देंगे, अगर पूरा पूरा लग जाता है तो दो से विभाजित होता है। अगर चार में दो से भाग देते हैं, ये चार में दो से भाग देते हैं तो लग जाएगा भाग, तो दो से तो सेटिस्फाई कर गया। और अब थ्री से चेक कर लेते हैं, थ्री से लगता है भाग या नहीं लगता है। थ्री से अगर भाग लगेंगे तो देखिए अंकों, थ्री से भाग होने का रूल बताता है अंकों का योग बट्टा थ्री, तो यहाँ अंकों का जोड़ लेते हैं योग, नौ आठ नौ आठ सत्रह सत्रह सात सत्रह सात चौबीस, और चौबीस एक्स को अभी रख लेते हैं, अभी नहीं जोड़ेंगे, एक्स को लास्ट में जोड़ लेंगे। सत्रह सात चौबीस और चौबीस पाँच उनतीस, और उनतीस चार तैंतीस, तैंतीस जो कि तीन से पूरा पूरा विभाजित होती है, तो इसीलिए तीन से तो विभाजित यहाँ पे हो गया। तो अब यहाँ पे अगर तीन का, तो यहाँ पे एक्स का मान जो कि जीरो भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, सॉरी हाँ थ्री भी हो सकता है, क्योंकि तीन से विभाजित होने का रूल हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए जीरो और थ्री और जीरो और थ्री, यहाँ पे सिक्स भी हो सकता है और नाइन भी हो सकता है। तो यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर, ऑप्शन के हिसाब से देखना है कि ऑप्शन में ये चारों में से कौन सा मैच करता है वही आंसर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जीरो नहीं है ऑप्शन में तो इसको नहीं लेंगे, यहाँ पे सिक्स नहीं है तो सिक्स को नहीं लेंगे, नाइन नहीं है तो नाइन नहीं लेंगे, तो ऑप्शन नंबर ये थ्री है तो थ्री ले लेंगे, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है बारह पैंसठ में क्या घटाया जाए ताकि, सॉरी बारह पैंसठ में क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या उनतीस से पूर्णतः विभाजित हो। बोला बारह पैंसठ में क्या घटाया जाए कि क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या उनतीस से पूर्णतः विभाजित हो। तो क्या करेंगे, उनतीस से बारह पैंसठ में भाग दे देंगे और जो शेष आएगा वही हो जाएगा आंसर। तो यहाँ देखिए बारह सबसे पहले बारह पैंसठ, बारह पैंसठ में अगर उनतीस से भाग देते हैं, उनतीस से भाग देते हैं, अगर उनतीस से भाग देते हैं तो यहाँ हो जाएगा कितना बार में लग जाएगा, तीस चौक, अगर उनतीस से चार ऐसे कर लेते हैं, नौ चौक छत्तीस, तीन चार दो आठ, तीन ग्यारह, तो एक सौ सोलह, यहाँ चार बार में एक सौ सोलह हो गया। तो यहाँ दस, एक सौ पाँच, तो अगर उनतीस तिया करेंगे, उनतीस तिया तीन नौ तिया सत्ताईस, दो बजेगा तीन नौ छः सत्तासी, तो सत्रह पाँच बाईस, तो ये बाईस है ना, तो बाईस में सॉरी यहाँ पे कुछ मिस हो गया है, फिर से देख लेते हैं। यहाँ क्या है, देखिए उनतीस से भाग देना है, बारह उनतीस से भाग देना है, बारह पैंसठ में देना है। तो अगर चार बार में देंगे, उनतीस चौके उनतीस चौके तो नौ चौके छत्तीस, तीन चार दूना आठ, तीन ग्यारह, नौ चौके छत्तीस के हासिल तीन बज गया, चार दूना आठ तीन ग्यारह, तो एक सौ सोलह हो गया। तो एक सौ सोलह एक सौ सोलह यहाँ पे ले लेंगे, इसको घटाएंगे, एक सौ छब्बीस में से एक सौ सोलह गया तो दस हो गया, और यहाँ पाँच बचा, लास्ट वाला उतार देते पाँच। तब उनतीस को चार से करते हैं, चार बार में लगा कर तो उनतीस चौके तो नौ चौके छत्तीस हासिल तीन, चार दूना आठ, तीन ग्यारह, सॉरी थ्री बार में लगा लेंगे क्योंकि फोर बार में नहीं लगाया, एक सौ सोलह आ गया तो यहाँ थ्री बार में लगा लेते हैं, तो नौ तिया सत्ताईस हासिल दो, तीन दूना छः, दो आठ, सत्तासी हो गया, यहाँ सत्तासी। तो सत एक सौ पाँच में से एक सौ पाँच में से अगर सत्तासी घटाएंगे तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह में से तो आठ हो गया, यहाँ पंद्रह में से तो आठ और नौ में से एक गया, नौ में से आठ गया तो एक, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अठारह हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है निम्न में से कौन सी संख्या ग्यारह चौरासी में घटाई जानी चाहिए ताकि प्राप्त संख्या इक्कीस से पूरी तरह विभाजित हो सके। बोल रहा है निम्न में से कौन सी संख्या ग्यारह चौरासी में से घटाई जानी चाहिए ताकि प्राप्त संख्या इक्कीस से पूरी तरह विभाजित हो सके। तो यहाँ सबसे पहले देखिए इक्कीस से ग्यारह चौरासी में भाग देंगे, इक्कीस से ग्यारह चौरासी में भाग देंगे। तो सबसे पहले दे देते हैं इक्कीस से ग्यारह चौरासी में भाग देते हैं। तो यहाँ देखते हैं इक्कीस, इक्कीस पंचे, इक्कीस पंचे हो जाएगा एक सौ पाँच होता है, एक सौ पाँच। तो एक सौ पाँच में से एक सौ अठारह में से एक सौ पाँच गया तो यहाँ तेरह, यहाँ चार उतार लेंगे। उसके बाद है इक्कीस छः के हो जाएगा, इक्कीस छः के छः, छः दूना बारह, एक सौ छब्बीस हो जाएगा, एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस। तो यहाँ चौदह में से छः गया तो आठ, तो यहाँ पे आठ। तो यहाँ क्या बोल रहा है क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संख्या ग्यारह चौरासी में से घटाई जानी चाहिए ताकि प्राप्त संख्या इक्कीस से पूर्णतः विभाजित हो। तो ये आठ घटा लेंगे तो पूरा पूरा भाग लग जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया इसका आंसर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर लास्ट क्वेश्चन आज के लिए, आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोल रहा है सत्रह उनचालीस में कम से कम क्या जोड़ा जाना चाहिए, उसमें घटाया जाना चाहिए था तो इसीलिए शेष वाला ले रहे थे, इसमें जोड़ा जाना चाहिए वाला बोल रहा है। तो सत्रह उनचालीस में कम से कम क्या जोड़ा जाना चाहिए, जोड़ा जाए कि यह ग्यारह से पूर्णतः विभाजित हो, ग्यारह से पूरा पूरा विभाजित हो। तो यहाँ क्या है सत्रह उनचालीस है, सत्रह उनचालीस है। तो ग्यारह का रूल बोलता है कि एक संख्या गैप करके जोड़ लीजिए, एक संख्या को एक संख्या गैप करके जोड़ लीजिए। तो अगर यहाँ पर कलर दूसरा लेते हैं, यहाँ देखिए एक को एक और तीन को जोड़ लेते हैं, एक और तीन को जोड़ लेते हैं और सात और नौ को जोड़ लेते हैं, एक संख्या गैप करके जोड़ना है। तो देखिए यहाँ पे नौ और सात को जोड़ेंगे, नौ और सात को जोड़ेंगे तो सोलह हो जाएगा, सोलह हो गया, इसका अंतर ले लेंगे माइनस, और एक और तीन को जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा। तो इसको माइनस करेंगे तो सोलह में से चार गया तो बारह, सोलह में से चार गया तो बारह, बारह हो गया। तो बारह हो गया तो इसमें बोल रहा है क्या जोड़ी जाना चाहिए, बारह है तो इसमें कितना जोड़े कि ग्यारह से विभाजित हो। तो बारह में कितना जोड़ेंगे कि ग्यारह से विभाजित हो जाए। तो अब अगर बारह में दस जोड़ देंगे तो ग्यारह से विभाजित नहीं हो जाएगा। तो बारह में अगर दस जोड़ देंगे तो बाईस हो जाएगा, जो कि बाईस ग्यारह से पूरा पूरा विभाजित होता है। तो बारह में दस जोड़ेंगे तो ग्यारह से पूरा पूरा विभाजित होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you. फिर कल मिलते हैं, फिर कल मिलते हैं इसी सेशन के साथ। आप सभी को जय हिंद।